आज जिस पर्सनालिटी की मैं बात करूंगी, इन्हें तीन साल की उम्र में एक बार स्टेज पर परफॉर्म करने का मौका मिला था और तब ऑडियंस का ऐसा डर लगा कि ये परफॉर्म ही नहीं कर पाई। आज की बात करें तो आज इन्होंने फिल्म इंडस्ट्री में ऐसे किरदार निभाए हैं जो आज तक याद किए जाते हैं। ये उन चंद फीमेल एक्ट्रेसेस में से एक हैं जो सीरियस रोल्स भी निभाती हैं और कॉमेडी भी गजब की करती है। इनफैक्ट बात करें अगर office office serial की तो उसमें इनका किरदार ऐसा ज़बरदस्त था कि ये अपने ऑफिस में आकर सारे काम करती थी, लेकिन ऑफिस का काम नहीं करती थी। बात करेंगे office office serial में usha ji का किरदार निभाने वाली एक्ट्रेस asawari joshi की। asawari joshi की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब asawari joshi का पहला स्टेज बना गणेश पांडाल, क्यों asawari joshi को एक टाइम पर उनके पेरेंट्स ने hindi फिल्म देखने से मना किया था और कैसे usha ji का किरदार करके उन्होंने सभी का दिल जीत लिया। Asawari joshi की अगर बात करें तो वो महाराष्ट्रियन मिडिल क्लास family से बिलोंग करती है। मुंबई के गोरेगांव में उनका बचपन बीता है। इसी दौरान Asawari जब तीन साल की थी तो मोहल्ले का गणेश उत्सव था और वहां पर स्टेज पर उन्हें भी परफॉर्म करने का मौका दिया गया था। उनकी मॉम चाहती थी कि ये स्टेज पर परफॉर्म करे और लोगों का ध्यान खींचे। तीन साल उनकी उम्र थी, 68 की ये बात है। तब वो स्टेज पर गई तो सही, लेकिन जैसे ही पर्दा खुला और सामने से ऑडियंस दिखी और मदर आसपास नहीं दिखी तो वो घबरा गई और परफॉर्म नहीं कर पाई। और यहाँ से उन्हें पता चला कि उन्हें स्टेज फियर है। लेकिन जैसे जैसे स्कूल में गई, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करती रही, खिताब जीतती रही, तो ये स्टेज फियर भी ऐसा गायब हो गया कि उन्होंने स्कूल में रहते हुए ना सिर्फ प्लेस किए या फिर डिबेट्स में हिस्सा लिया, बल्कि सिंगिंग की भी वो काफ़ी फैन रही। जिस वक्त Asawari कॉलेज में थी, वो रूपारेल कॉलेज से अपनी ग्रेजुएशन कर रही थी, तभी उन्होंने एक marathi प्ले में काम किया था। ये प्ले बच्चों के लिए बनाया गया था और इसमें मौसी का किरदार उन्होंने निभाया था। और यहाँ से पहली बार उन्हें समझ आया कि यही मैं आगे करना चाहती हूँ और इस कला से बहुत प्रेम हो गया और लगातार वो आगे से आगे marathi प्लेस करती रही। marathi प्लेस के बाद उन्होंने marathi फिल्मों में और टीवी serial में काम करना शुरू किया और एक टाइम ऐसा भी आया जब उन्होंने hindi फिल्मों में काम किया। लेकिन hindi फिल्मों में काम करने से पहले 81 82 की ये बात है जब Asawari के पेरेंट्स ने उन्हें hindi फिल्म देखने से मना करा था, स्पेशली एक hindi फिल्म, क्योंकि उस फिल्म को देखने के बाद इंडिया में कई लोगों ने सुसाइड किया था कि अगर आपका प्यार मुकम्मल नहीं हुआ तो आप भी जान दे देंगे, इस तरह का मैसेज उस फिल्म में था, इसीलिए Asawari को ये फिल्म नहीं देखने दी गई। ये फिल्म थी कमल हसन और रति अग्निहोत्री की फिल्म एक दूजे के लिए। इस फिल्म के गाने भी बहुत बेहतरीन थे, लेकिन इस फिल्म का यंगस्टर्स पर बहुत इम्पैक्ट पड़ा था, इसीलिए Asawari के पेरेंट्स नहीं चाहते थे कि उन पर ऐसा कुछ इम्पैक्ट पड़े, उन्हें ये फिल्म नहीं देखने दी गई। hindi फिल्मों की अगर बात की जाए तो ईयर 95 में आकर उन्हें पहली बार किसी hindi फिल्म में काम करने का चांस मिला। इस फिल्म में उनके बस दो सीन थे, लेकिन फिल्म में नाना पाटेकर और ऋषि कपूर थे। बड़ी फिल्म थी, इसीलिए Asawari ने इस फिल्म में काम किया और यहाँ से उनका छोटा ही सही hindi फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू हो गया। तभी टीवी इंडस्ट्री में सैटेलाइट चैनल्स का काफ़ी क्रेज बढ़ रहा था और टीवी सीरियल्स बहुत बन रहे थे और तब एक टीवी serial काफ़ी पॉपुलर हुआ था jaban sambhal ke, जिसमें हमने pankaj kapoor, विजू खोटे जैसे एक्टर्स को काम करते हुए देखा था और ये काफ़ी मज़ेदार serial था। इस serial के कुछ एपिसोड्स का हिस्सा Asawari रही और इसी दौरान उनकी जान पहचान इस शो के डायरेक्टर राजीव मेहरा से हुई। इस शो के बाद राजीव मेहरा office office पर काम कर रहे थे और तब Asawari को राजीव मेहरा ने ही office office में usha ji का किरदार दिया। जहां एक तरफ पूरी cast मेल्स की थी, वहीं Usha ji का किरदार ना सिर्फ अपने आप में यूनिक था बल्कि काफ़ी एंटरटेनिंग और रिलेटेबल भी था। pankaj kapoor, manoj pahwa, sanjay mishra जैसे कलाकारों के साथ Asawari इस serial में नजर आई और उनका किरदार एक ऐसी लेडी का था जो रोज ऑफिस आती है, अपनी जगह पर बैठती भी है, लेकिन उस जगह पर बैठकर वो वहां का काम नहीं बल्कि अपने घर का काम करती है। वो ऑफिस में बैठकर भिंडी काट लेगी, वो ऑफिस में बैठकर स्वेटर बुन लेगी, वो ऑफिस में बैठकर घंटों अपनी सहेली से उसकी सास के बारे में बतिया लेगी, लेकिन उन्हें ऑफिस में बैठकर ऑफिस का काम करने में बहुत आलस आता है। कुछ इस तरह का किरदार उनका था और बहुत ही एंटरटेनिंग ये किरदार रहा। हर एक किरदार इस office office का अच्छा रहा। यही कारण है कि ये serial न सिर्फ सालों तक चला बल्कि एक सीक्वल भी आया था इस serial का जिसका नाम था नया office office. और तो और इस serial पर फिल्म भी बनी आगे चलकर, चला मुसद्दी office office. यानी कि बहुत अच्छे तरीके से इस कंसेप्ट को भुनाया गया हर तरीके से और हर बार सक्सेस मिली। और यही वो टाइम था जब Asawari, जो कि marathi फिल्मों और marathi प्लेस का अहम हिस्सा थी, उन्हें अब hindi फिल्मों में काम मिलने लगा था। कॉमेडी और थोड़ा कूल वाला ही ये काम था। आगे चलकर Asawari ने कई hindi फिल्मों में काम किया, जिसमें से वक्त फिल्म थी जिसमें अक्षय कुमार, प्रियंका चोपड़ा और महानायक अमिताभ बच्चन थे। इस फिल्म में उनके सीन्स तो कम थे, लेकिन अमिताभ बच्चन की फिल्म में उन्होंने काम कर लिया और om shanti om में भी उनका अच्छा खासा किरदार था। जहां Asawari के hindi फिल्मों में अगर रोल्स देखे जाएं तो वो ज़्यादातर रोल कॉमेडी रोल्स ही होते हैं। वहीं अगर marathi सिनेमा की बात की जाए तो वहाँ पर Asawari एक बहुत बड़ी स्टार है और कॉमेडी रोल्स के लिए नहीं बल्कि वहाँ पर वो सीरियस रोल्स के लिए जानी जाती है। उस दौर के ये वो एक्टर्स हैं जो सिर्फ और सिर्फ अपनी कला के लिए जाने जाते हैं। इन्होंने कोई भी प्रोजेक्ट इसलिए नहीं किया कि इन्हें पैसा मिल जाएगा, ये बड़ा स्टार है, बल्कि इसलिए किया कि इसमें इनका किरदार अच्छा है और अच्छी एक्टिंग करने का मौका मिलेगा। वेल, हम सब जानते हैं कि एक होते हैं वो लोग जो सिर्फ स्टार बनने आते हैं और दूसरे होते हैं वो लोग जो कला को सीखते हैं और उस कला को सीखने के बाद उसका प्रदर्शन करके एक मैसेज भी देते हैं। Asawari उन्हीं में से एक है। वो थिएटर से हैं, यही कारण है कि उनका लालच कैरेक्टर के लिए ज़्यादा है बनिस्बत पैसों के। वेल, Asawari marathi इंडस्ट्री में तो एक्टिव है ही। We hope कि hindi फिल्म इंडस्ट्री भी Asawari ji को ज़्यादा से ज़्यादा रोल्स दे ताकि हमारी नाइन्टीज़ की office office वाली यादें जो हैं वो ताज़ा रहें। Asawari ji का कौन सा किरदार, कौन सी फिल्म या कौन सा serial आपको बहुत पसंद आया, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। कब की और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे Bollywood की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.